Hey guys welcome to my channel. अगर आपके PlayStore से कोई भी App download nahi ho raha hai, WhatsApp, Insta, Facebook, Free Fire या तो कोई और ऐप आप PlayStore से डाउनलोड कर रहे हो और यहाँ पे App download nahi ho raha hai, ऐप पेंडिंग शो हो रहा है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपने फ़ोन का PlayStore ऐप ओपन करना है। इस तरह से पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आप कोई भी ऐप सर्च कर लो। सपोज that हम यहाँ पे सर्च कर ले रहे हैं टेलीग्राम एंड हमने यहाँ पे सर्च किया, यहाँ पे टेलीग्राम आ गया है। अब हम यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं, ये इस तरह से पेंडिंग दिखा रहा है। फिर आप वापस से बैक करते हो एंड इंस्टॉल करते हो, फिर से यहाँ पे पेंडिंग का प्रॉब्लम शो हो रहा है। तो कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो, क्या है इसका सोल्यूशन। अगर आपके PlayStore से भी कोई भी App download nahi ho raha hai तो आपको कुछ सेटिंग बताएंगे, ये सारी सेटिंग आप कर लेना और उसके बाद कोई भी ऐप आप अपने PlayStore से बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे सबसे पहले एक बार आपको अपने फ़ोन को फ़्लाइट मोड पे सेट करना है एंड वापस से फ़्लाइट मोड हटा देना है। यहाँ पे आपको आना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। यहाँ पे जैसे ही फ़ोन की सेटिंग में आओगे इस तरह से पेज दिखाई देगा। आपको यहाँ पे ऐप करके ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। हो सकता है आपके फ़ोन में एप्लीकेशन करके ऑप्शन हो, then आप वहाँ पे क्लिक करना। फिर आपको मैनेज ऐप या तो ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना। फिर इस तरह से पेज दिखाई देगा। आपको ऊपर यहाँ पे सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे टाइप करना है PlayStore. जैसे ही टाइप करोगे इस तरह से पेज दिखाई देगा। फिर यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन मिलता है क्लियर डेटा, यहाँ पे क्लिक करना है, क्लियर ऑल डेटा करना है एंड ओके करना है। ये सेटिंग आप कर लेना। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है डेटा यूजेस, यहाँ पे क्लिक करना एंड ये सारी सेटिंग ऑन करना। अगर आपके फ़ोन में ये सारी सेटिंग ऑन नहीं है तो आप इन्हें ऑन कर लेना। फिर बैक आना है एंड यहाँ पे आपको रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस ये ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ की सेटिंग ऑन करनी है एंड ओके करना है। ये सेटिंग आप कर लेना। इसके बाद आपको बैक आना है। अब यहाँ पे आपको अपने फ़ोन का PlayStore ऐप ओपन करना है। यहाँ पे PlayStore ओपन हो रहा है। पहले के अकॉर्डिंग यहाँ पे PlayStore ओपन होने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेगा, तो आपको वेट करना है एंड PlayStore ओपन करना है।
पे इस तरह से पेज दिखाई दे रहा है। उसके बाद ऊपर आपको प्रोफाइल का आइकन दिखाई देगा, आपको प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक करना है। Then आपको एक नया पेज मिलेगा। यहाँ पे नीचे साइड आप देखो आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको जर्नल का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको जर्नल पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस तरह से नए ऑप्शन दिखेंगे। फिर आपको अकाउंट एंड डिवाइस प्रेफरेंस पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक नया पेज शो होगा। आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है क्लियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री, यहाँ पे क्लिक क्लियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री, यहाँ पे क्लिक करना है, क्लियर हिस्ट्री पे क्लिक करना है एंड बैक आना है। फिर यहाँ पे आपको बैक आना है एंड यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन दिखता है नेटवर्क प्रेफरेंस, यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आपके फ़ोन में कोई और सा ऑप्शन है देन वो आप फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना एंड ओके करना। फिर नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको अबाउट पे क्लिक करना है, फिर नीचे स्क्रॉल करना है, ऐप अपडेट पे क्लिक करना है, फिर अंडरस्टूड पे क्लिक करना है एंड बैक आना है। जब आप ये सेटिंग कर लेते हो इसके बाद वापस से आपको बैक आना है, फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। यहाँ पे हमने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लिया। अब आपको वापस से PlayStore ओपन करना है एंड यहाँ पे ऐप को डाउनलोड करना है। तो हम यहाँ पे ऊपर सर्च करते हैं टेलीग्राम, यहाँ पे टेलीग्राम आ गया है। अब यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड आप देख सकते हो यहाँ पे App download हो रहा है। यहाँ पे आप देख लो पहले पेंडिंग दिखा रहा था, App download नहीं हो रहा था और यहाँ पे अब बहुत ही आसानी से App download हो रहा है। यहाँ पे App download होने वाला है, App download हो गया है, ऐप इंस्टॉल हो रहा है। यहाँ पे App download एंड इंस्टॉल हो गया है। ओपन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करके आप ऐप को यूज़ कर सकते हो। ऐप बहुत ही आसान तरीके से डाउनलोड हो चुका है। इस तरह आप भी App download ना होने वाली प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.